नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर के ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम कुछ बेहतरीन क्वेश्चन करने वाले हैं हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम के रिगार्डिंग। तो आपने वीडियो शुरू से अंत तक जरूर देखनी है और हमेशा मैं यही कहता हूं कि जब भी कोई क्वेश्चन आएगा आपने वीडियो पॉज करनी है और खुद से ट्राई करनी है, और जब क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता तो आपने वीडियो आगे प्ले करके देख लेना है। तो अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन सबसे पहला है रेलगाड़ी का। कहा गया है कि एक 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक खंबे को 12 सेकंड तथा एक समान लंबाई वाली विपरीत दिशा से आती हुई रेलगाड़ी को 16 सेकंड में पार करती है, तो दूसरी रेलगाड़ी की चाल क्या है। अब हम जानते हैं distance is equal speed into time होता है। और अगर हमने यहाँ पर देखो, सबसे पहले हम निकालेंगे इस रेलगाड़ी की जो पहली रेलगाड़ी है उसकी गति। तो यहाँ देखोगे हमारे पास डिस्टेंस दिया गया है, टाइम दिया गया है, तो हमने स्पीड निकालनी है। तो स्पीड होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, है ना। तो यही हम करेंगे, 240 मीटर को हम पहले विभाजित करेंगे 12 से, 12 दूने 24, तो इसकी जो स्पीड है वो है 20 मीटर पर सेकंड, ठीक है। अब आगे कहा गया था कि वो एक समान लंबाई से विपरीत दिशा में आती हुई रेलगाड़ी को 16 सेकंड में पार करती है। तो आपको मैंने जब ये वीडियो, जब ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको करवाया था, या फिर जिन्होंने ये कॉन्सेप्ट अभी तक नहीं देखा वो एक बार वीडियो में चेक करे, मैंने वहाँ पर काफ़ी अच्छे ढंग से करवाया हुआ है। तो मैंने आपको उसमें बताया था कि दो लंबाइयाँ हमेशा आपस में जुड़ जाती है, तो ये जुड़ जाएगी। टाइम कितना लगा हमें, तो यहाँ पर भी हमने स्पीड निकालनी है और टाइम हमारे पास दिया गया है, तो इसका भी यही फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो ये हो जाएगा हमारे पास 480, टाइम हमारे पास दिया गया है 16 सेकेंड, तो 16 तीन, तो इन दोनों की जो स्पीड निकल कर आई कंबाइंड वो है 30 मीटर पर सेकेंड। अब 30 मीटर पर सेकेंड स्पीड निकल कर आई और पहले ट्रेन की स्पीड थी 20 मीटर, तो 20 इसमें माइनस कर लो, तो दूसरी जो रेलगाड़ी है उसकी चाल हमारे पास 10 मीटर पर सेकेंड निकल कर आई। अगर ऑप्शन में 10 मीटर पर सेकंड दिया गया है तो उसे टिक कर लो, लेकिन अगर ऑप्शन में किलोमीटर में आपके पास आंसर दिया गया है तो आप जानते हो मीटर को किलोमीटर में बदलने के लिए क्या करना होता है, अठारह बटा पाँच से गुणा करना होता है, तो पाँच दूने दस, तो यहाँ हमारा आंसर आ जाएगा। जो दूसरी ट्रेन की जो स्पीड है वो है टेन किलोमीटर पर आवर। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। I hope आपका भी यही आंसर आया होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, यदि ए के 5% का मान 10 है तो ए का मान कितना होगा। अब वीडियो को पॉज करो और इस क्वेश्चन को खुद से ट्राई करो, काफ़ी ईजी क्वेश्चन है। I hope अपनी वीडियो पॉज की होगी। अब ए के 5% का मान किसके बराबर है, 10 के मान है, तो 1% का मान किसके बराबर, 2 के बराबर, तो 100% का मान किसके बराबर, 200 के बराबर। बस ये था इस क्वेश्चन का आंसर। अब जो कोई वस्तु है उसे आप हमेशा 100% मानकर चलो, है ना, ये आपको पता है। जब उसका 5% 10 के बराबर है तो इसे डिवाइड करो, 1% की वैल्यू फाइंड करो, तो 1% हमारे पास 2 निकल कर आया, तो 100% कितना होगा, 100 से उसे गुणा कर दो तो 100% होगा 200। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, ये है आपका अल्फ़ाबेटिक सीरीज से। अब यहाँ कहा गया है कि यदि किसी वर्किंग्स के पहले, यदि किसी शब्द वर्किंग्स के पहले अक्षर को आठवें अक्षर से, दूसरे अक्षर को सातवें अक्षर से, तीसरे अक्षर को छठे अक्षर से और इसी प्रकार शेष दो अक्षरों को भी आपस में बदल लिया जाए तो पुनर्व्यवस्था के बाद निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर आएगा आर के बाएं तीसरा आएगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन और काफ़ी इजी क्वेश्चन है। वीडियो पॉज करो और खुद से ट्राई करो।
क्योंकि इन क्वेश्चन को करने से जब आप खुद करोगे तो आपको पता लगेगा तैयारी कैसी है आपकी, कितनी और मेहनत करने की ज़रूरत है। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे हम इस शब्द को वर्किंग, जिसे नंबर देंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। कहा गया है कि पहले अक्षर को आठवां, तो मतलब पहले को आठवां, तो मतलब जहाँ पहला था वहाँ आठवां लिख लिया और जहाँ आठवां था वहाँ पहला लिख लिया। दूसरे को सातवां, मतलब जहाँ दूसरा था वहाँ सातवां लिख लिया और जहाँ सातवां था वहाँ दूसरा लिख लिया, है ना। और तीसरे अक्षर को छठे अक्षर में, मतलब जो तीसरा है उसे हमने छठे में लिख लिया, यही बात कही गई है। और यहाँ पर जो छठे में था उसे हमने तीसरे में लिख लिया। अब बचे दो शेष, ये दो शेष बचे हैं। कौन कौन शेष बचे हैं हमारे पास? तो चार और पाँच शेष बचे, इनकी भी हम इंटरचेंज कर देंगे पोजीशन। तो यहाँ पर ये आ गया आर के बाएं तीसरा, आर के बाएं मतलब ये हमेशा आपने उत्तर की ओर देख रहा है ये मानकर चलना है। तो बाएं तीसरा तो एक दो तीन, बाएं तीसरा कौन बैठा है? एन बैठा है, तो ये आंसर आ चुका है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, ये होते हैं आपके वेन डायग्राम। अब इसमें भी आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। यहाँ कहा गया है कि निम्नलिखित आरेख में से कॉलेज प्रोफेसर वृत्त जो है वो कॉलेज प्रोफेसर को दिखा रहा है, त्रिभुज सर्जरी विशेषज्ञ को दिखा रहा है, आयत मेडिकल विशेषज्ञ को दर्शाता है। तो इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि कॉलेज प्रोफेसर जो सर्जरी विशेषज्ञ भी है को कौन सा जो अल्फाबेट है वो दर्शा रहा है। तो यहाँ आप देखोगे, ऐसे में आपने देखो ये नहीं लेना है, सबसे पहले आप देखोगे, अब यहाँ देखो जो ये वृत्त है वो कौन किसको दर्शाता है, ये दिखा रहा है डॉक्टर को, माफ कीजिएगा कॉलेज प्रोफेसर को। और ये जो ट्रायंगल है ये दिखाता है सर्जरी विशेषज्ञ को, है ना, ये सर्जरी विशेषज्ञ को दिखा रहा है। मतलब इस डब्बे से हमें कुछ मतलब नहीं है, डब्बे में जो भी संख्या आ रही है वो हमने नहीं देखनी। यहाँ सिर्फ इन दो के बीच में पूछा गया है कि कॉलेज प्रोफेसर और सर्जरी विशेषज्ञ को कौन सा अक्षर दिखा रहा है। तो आप देखोगे यहाँ पर ध्यान से, तो जो डी है ये आपका वृत्त के अंदर भी आता है और आपका ट्रायंगल में भी आ रहा है, तो यहाँ पर आपका आंसर डी आ जाएगा। तो अब बात करते हैं मेन क्वेश्चन की, जो कि आज का मेन क्वेश्चन है। तो इसे आपने खुद से ट्राई करनी है, तो ही उसके बाद आपने आगे वीडियो देखनी है। तो चलिए चलते हैं मेन क्वेश्चन पर। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर कहा गया है कि ए बी सी डी तथा पी क्यू आर तथा एस जिसके मुख उत्तर की ओर है, एक सीधी पंक्ति में बैठे हैं, प्रत्येक व्यक्ति की आयु अलग अलग है। तो ये देखिए यहाँ पर हमारे पास टू वेरिएबल वाला क्वेश्चन आ चुका है। टू वेरिएबल होता क्या है, जिसमें आपके पास दो वस्तु या फिर दो व्यक्ति आपको अरेंज करने होते हैं। जैसे यहाँ पर हमें एक तो व्यक्ति है जो ए बी सी डी के नाम से है और उनकी एज दी गई है, जैसे कि चौदह, सोलह, इक्कीस, छब्बीस, अट्ठाईस, सत्रह और उनतीस, इकतीस, ये हमने अरेंज करनी होती है। अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन सबसे पहले कैसे सॉल्व करेंगे इसे मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन में कहा गया है कि जो पंक्ति है पंक्ति के एक छोर पर बी बैठा है। अब देखो आप एक चीज़ यहाँ पर, जो पंक्ति है वो इस प्रकार से होती है, है ना। अब इसके दो छोर होते हैं। अब किस छोर पर बी बैठा है? पहले छोर पर हम ये मानकर चलते हैं कि बी यहाँ है। एक पॉसिबिलिटीज हम ये भी मानकर रखेंगे कि बी यहाँ है, ठीक है। आगे कहा गया है क्यू की अभाज्य संख्या नहीं है, मतलब जो क्यू की आयु है वो एक अभाज्य संख्या नहीं है। अभाज्य संख्या कितनी है यहाँ पर? तो यहाँ पर अभाज्य संख्या तीन है, सत्रह, उनतीस और इकतीस। इसका मतलब सत्रह, उनतीस, इकतीस हमारी जो क्यू है उसकी आयु नहीं है। आगे कहा गया है जिस व्यक्ति की आयु सोलह वर्ष है तथा बी के बीच केवल तीन व्यक्ति बैठे हैं। अब जिसकी आयु सोलह वर्ष है, अब मान लो सोलह वर्ष है जिसकी आयु, उसके बीच तीन व्यक्ति बैठे हैं, तो मतलब एक, दो, तीन, यहाँ आ जाएगा सोलह वर्ष वाला व्यक्ति, और यहाँ पर एक, दो, यहाँ पर मान लेते हैं सोलह वर्ष वाले व्यक्ति को, है ना, ये हमने मान लिया। अब यहाँ पर कहा गया है कि जिस व्यक्ति की आयु उनतीस वर्ष है वो सी के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है, ये हमें नहीं पता सी कहाँ बैठा है। जिस व्यक्ति की आयु सोलह वर्ष है उसके दाएं सी बैठा है, परंतु ठीक दाएं नहीं, ये भी मान लिया। बाईं ओर से तीसरे स्थान पर डी बैठा है, तो बाईं ओर से तीसरे स्थान पर, तो पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरे स्थान पर डी बैठा है, तो बाईं ओर से तीसरे स्थान पर पहला, दूसरा, तीसरा, यहाँ डी आ जाएगा। तो टोटल व्यक्ति हमने यहाँ पर देखने हैं। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठ व्यक्ति बैठ चुके हैं। तो यहाँ पर जो इनकी पोजीशन है वो अरेंज हो चुकी है। तो यहाँ हमने व्यक्ति बैठा लिए। अब बात करते हैं आगे क्वेश्चन में क्या कहा गया है। आगे क्वेश्चन में कहा गया है उन व्यक्तियों में जो सबसे बड़ा है डी का निकटतम पड़ोसी नहीं है। सबसे बड़ा देखो इकतीस साल का व्यक्ति है, वो डी का निकटतम पड़ोसी नहीं है, मान लिया हमने। जो सबसे छोटा नहीं है। अब यहाँ पर बात आती है जो के रेस्पेक्ट में कही गई बात किसके लिए कही गई है, तो हमेशा मैंने आपको कहा था, क्वेश्चन में भी मैंने आपको कल की वीडियो में कहा था कि जो अपने से ठीक पहले व्यक्ति, मतलब डी के रिस्पेक्ट में ये बात कही गई है कि डी सबसे छोटा भी नहीं है, ठीक है। जो व्यक्ति सबसे बड़ा है उसके ठीक दाएं पी बैठा है, मतलब जो सबसे बड़ा है उसके ठीक दाएं पी बैठा है, मान लिया हमने ये बात। आगे कहा गया है सी की ना तो चौदह है और ना ही सत्रह वर्ष इसकी उम्र है, ठीक है। डी के निकटतम पड़ोसियों के बीच आयु का पाँच वर्ष का अंतर है, तो ये हमारे पास एक क्लू मिल चुका। पाँच वर्ष का अंतर कहाँ कहाँ पर है, एक तो सोलह से इक्कीस के बीच में पाँच वर्ष का अंतर और एक इक्कीस से छब्बीस के बीच में। अब देखो सोलह तो यहाँ पर आ चुका है पहली कंडीशन में, तो इसका मतलब यहाँ पर आएगा इस तरह से हमारे पास, या तो इक्कीस यहाँ आएगा या छब्बीस यहाँ आएगा, है ना, छब्बीस यहाँ पर आएगा, ये मान लेते हैं। और यहाँ भी आठ व्यक्ति को अरेंज करते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ, ये आठ व्यक्ति हो चुके। अब यहाँ पर आगे लाइन को पढ़ेंगे। आगे लाइन में क्या कहा गया है, जिस व्यक्ति की आयु छब्बीस वर्ष है तथा एस के बीच केवल दो व्यक्ति बैठे हैं, ये भी हम मान लेते हैं। तथा जिस व्यक्ति की आयु छब्बीस वर्ष है उसके दाएं एस बैठा है, मतलब दाईं ओर एस बैठा है।
अब यहाँ से देखो एक पॉसिबिलिटी हम यहाँ मानकर चलते हैं कि मान लो पहले हम ये मानकर चलते हैं कि 26 यहाँ है और 21 यहाँ है, क्योंकि साफ साफ क्वेश्चन में ही कहा गया था कि जो डी के निकट वो निकटतम पड़ोसी है, जो कहाँ गया वो क्वेश्चन, यहाँ पर जो डी के निकटतम पड़ोसी है उनके बीच आयु का 5 का डिफरेंस है, तो 5 का डिफरेंस यहाँ आ गया इनके पड़ोसियों में, ये हमने पहली कंडीशन मान ली। फिर हमारे पास यहाँ कहा गया था कि जिस व्यक्ति की आयु 26 वर्ष है तथा एस के बीच दो व्यक्ति बैठे हैं, तो 1 2, तो एस हमने यहाँ मान लिया, ये भी ठीक हो चुका। फिर आगे कहा गया था कि जिस व्यक्ति की आयु 26 वर्ष है उसके दाईं ओर एस है, तो हाँ दाईं ओर ये एस बैठ रहा है, ये ये क्वेश्चन हमारा यहाँ पर फुलफिल हो चुका है, ये कंडीशन हमारी ठीक बैठ रही है। आगे क्या कहा गया है, एस के ठीक बाएं आर नहीं है, मतलब जो इसके बाएं है आर नहीं है, ये हमने मान लिया। ए के दाएं तीसरे स्थान पर क्यू बैठा है, तो जहां पर ए होगा उसके दाएं तीसरे स्थान पर क्यू बैठा है, ए के दाएं तीसरे स्थान पर क्यू बैठा है। मान लो हमारा ए यहाँ बैठेगा तो दाएं तीसरे स्थान पर 1 2 3, यहाँ तो एस बैठा है, यहाँ नहीं आएगा। अब एक की जगह बचती है ए को यहाँ पर, तो दाएं तीसरे स्थान पर, तो 1 2 3, यहाँ पर कौन बैठा है, यहाँ पर क्यू बैठा है। और क्यू के एस्पेक्ट में कही गई बात थी कि इसकी जो है एक अभाज्य संख्या उम्र नहीं है, है ना, ये चीज़ हमें याद है। ये हमारा क्वेश्चन आधा सॉल्व हो चुका है। अब यहाँ से इसे फुलफिल करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमारे पास कहा है क्यू एक बी एक पंक्ति के छोर पर बैठा, हमने मान लिया। क्यू की आयु एक अभाज्य संख्या नहीं है, ये भी हमने मान लिया। जिस व्यक्ति की आयु 16 वर्ष है उस तथा बी के बीच केवल 3 व्यक्ति हैं, ये भी हमने कर लिया। जिस व्यक्ति की आयु 29 वर्ष है वह सी के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है, ये हमने करना रह चुके हैं। तो मतलब जिसकी आयु 29 वर्ष है वह सी के बाएं दूसरे स्थान पर बैठेगा। अब इसका कहने का मतलब क्या है, जिस व्यक्ति की आयु 29 वर्ष है वह सी के बाएं दूसरे स्थान पर है, सी के बाएं दूसरे स्थान पर। तो मान लो अब देखो सी हमारा यहीं पर आ सकता है, क्योंकि तो ही इसके बाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन आएगा, जिसकी आयु 29 वर्ष है, हमने मान लिया। ठीक है, ये क्वेश्चन हमारा हो चुका सॉल्व। ये हम इसे अब कट कर देंगे क्योंकि ये हमने कर दिया। अब जिस व्यक्ति की आयु 16 वर्ष है उसके दाएं सी बैठा है, लेकिन ठीक दाएं नहीं। हाँ यहाँ पर ठीक बैठ चुका क्योंकि ठीक दाएं नहीं कहा गया था, तो लेकिन दाएं तो बैठा ही है ना, तो ये हमारा फुलफिल हो चुकी कंडीशन। ठीक है, ये भी हो चुका। बाईं ओर से तीसरे स्थान पर डी बैठा है, उन व्यक्तियों के बीच में जो सबसे बड़ा डी का निकटतम पड़ोसी नहीं है। अब यहाँ देखो डी कहाँ कहाँ आ सकता है, 31 कहाँ कहाँ आएगा। अब देखो 31 हमारा, 31 यहाँ तो नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर कहा गया था कि 31 डी का पड़ोसी नहीं है। अब 31 यहाँ आ सकता है या तो 31 यहाँ आएगा। अब 31 देखो कहा गया है कि जो 31 है जो सबसे बड़ा है डी का निकटतम पड़ोसी नहीं है और डी सबसे छोटा नहीं है। अब यहाँ कहा है जो सबसे बड़ा है उसके ठीक दाएं पी बैठा है। अब इकतीस यहाँ ही आएगा तो ही यहाँ पर पी आ सकता है, लेकिन यहाँ तो सी आया है और क्यू की एक अभाज्य संख्या एज नहीं है, तो इकतीस की एक एज बचती है यहाँ पर, इकतीस यहाँ बैठेगा और इसके ठीक दाएं कौन बैठा है, पी बैठा है। क्वेश्चन में कहा गया है कि जो सबसे बड़ा व्यक्ति है एज में उसके दाएं पी बैठा है, ठीक दाएं, इमीडिएट मतलब ये हमने कर लिया, ये कंडीशन भी हमने फुलफिल कर ली। सी की ना तो चौदह है और ना ही सत्रह वर्ष आयु है। अब देखो सी की आयु ना तो चौदह है और ना ही सत्रह वर्ष है, सी की आयु ना तो चौदह है और ना ही सत्रह वर्ष है, ठीक है, ये हमने मान लिया। तो आगे कहा गया है डी के निकटतम पड़ोसियों की आयु के बीच में पाँच का डिफरेंस है, ये भी हमने कर लिया। जिस व्यक्ति की आयु छब्बीस है, ये हमने कर चुके हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ कहा गया है एस के ठीक बाएं आर नहीं है, एक ही जगह आर को बचती है यहाँ पर, हाँ बाएं नहीं है लेकिन वो दाएं तो हो सकता है। ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो चुका। अब यहाँ पर एज हमने देनी है। अब एज देने के लिए सबसे पहले क्यू एक अभाज्य संख्या नहीं है, क्यू की अभाज्य संख्या नहीं है तो संख्या हमारे पास कौन कौन सी बच रही है, संख्या हमारे पास है चौदह और कौन सी है सत्रह है, और कौन सी उम्र बची है अट्ठाईस बची है, है ना, और तीन व्यक्ति हैं जिनकी हमने आयु बिठानी है। अब सबसे पहली बात, क्यू की एक अभाज्य संख्या नहीं है तो हो सकता है क्यू की चौदह हो, हो सकता है क्यू की अट्ठाईस हो, ये हमें नहीं पता, ये हमें नहीं पता। अब यहाँ पर कहा गया है कि सी की ना तो चौदह है और ना ही सत्रह है, ना तो चौदह है ना ही सत्रह है, तो एक ही आयु बच रही है जो कि है अट्ठाईस, तो सी की अट्ठाईस आ गई है ना। और क्यू की अभाज्य संख्या नहीं थी तो क्यू की चौदह आएगी, सत्रह तो यहाँ पर डी की आएगी। तो ये हमारा पूरा क्वेश्चन हो चुका है सॉल्व। अब यहाँ से एक क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे, तो ए की उम्र कितनी है, या फिर आपसे पूछा जाएगा कि डी और ए की उम्र का योग कितना है, या फिर आपसे पूछा जा सकता है एस और आर की उम्र में अंतर कितना है, या एवरेज निकालने को दे दिया जा सकता है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। तो ये थी आज की वीडियो, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।